ओके बच्चों, ये वीडियो उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो कि 9, 10, 11 या 12 क्लास में है। चारों जो क्लासेस हैं उनमें urdu जो है वो कंपलसरी होती है और urdu वो सब्जेक्ट है जिसमें हम लीस्ट फोकस रखते हैं, और लेकिन इसकी वेटेज मैथ की तरह जितने मैथ के मार्क्स होते हैं उतनी इसकी वेटेज भी होती है। जैसे अगर 100 मार्क्स का मैथ है तो urdu भी 100 मार्क्स की होती है 1st year 2nd year में, और नाइन्थ में 75 मार्क्स का 9 10 में। तो लेकिन इसमें हम तैयारी पे सबसे कम फोकस करते हैं बिकॉज इजी है। लेकिन आप बच्चों ने किस तरह इस पेपर को अटेम्प्ट करना है, मैं इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस तरह आप लोगों ने अटेम्प्ट करना है पेपर और किस तरह आप अटेम्प्ट कर कर इसमें मैक्सिमम मार्क्स हासिल कर सकते हैं अपनी आंसर शीट्स पे या ई शीट्स पे, जिस मर्जी पे आप अटेम्प्ट कर रहे हैं। ठीक हो गया। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगी। ठीक हो गया। ये एग्जामिनर के लिए यहाँ से पेपर स्टार्ट होता है। आपने आपने ये बच्चा जो है वो टॉप थ्री पोजीशन में से इसकी एक पोजीशन है और ये इसलिए एक सैंपल शीट के तौर पर आपको दिखाया जा रहा है कि आप इस पैटर्न पे पेपर अटेम्प्ट करें तो आप urdu में, इस्लामियात में या जो भी चीज़ आप urdu में अटेम्प्ट करते हैं तो उसमें मैक्सिमम मार्क्स हासिल कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे सवाल नंबर इस बच्चे ने मेंशन किया, जो सवाल अटेम्प्ट किया जा रहा है उसका जो मेन थीम है, जैसे नामुकम्मल फ़िक्रात की तकमील, ठीक है, ना कि, कि दर्ज ज़ैल फ़िक्रात की नामुकम्मल फ़िक्रात की तकमील करें या इस तरह, तो उसने प्रॉपर हेडिंग दे दी दो तीन लाइंस में या दो लाइंस में नामुकम्मल फ़िक्रात की तकमील, जिससे बिल्कुल क्लियर आइडिया होगा कि वो किसको फोकस कर रहा है। पार्ट वन वो कर रहा है तो पार्ट वन उसने मेंशन किया यहाँ पे और पार्ट वन का मुकम्मल फ़िक्रा कर दिया। देन एक लाइन लगा दी यहाँ पे। जैसे ही पार्ट वन का जो फ़िक्रा है मुकम्मल हुआ, उसने एक लाइन लगा दी कि ये मेरा पार्ट वन मुकम्मल हो गया। ठीक हो गया। देन पार्ट टू, ठीक है, मुकम्मल फ़िक्रा किया, लाइन लगा दी। पार्ट थ्री मुकम्मल फ़िक्रा किया, लाइन लगा दी। अगले पेज पर आया पार्ट फोर, ठीक है, लाइन लगा दी। देन फाइव। अब जब उसने ये बच्चे ने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, ये वाला ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, अगर ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, उसको अंडरलाइन किया था, उसकी मेन हेडिंग को, मेन थीम को अंडरलाइन किया था। उसके बाद उसने हर पार्ट के बाद छोटी एक लाइन लगाई थी यहाँ पे, हर पार्ट के बाद, और एंड में जब वो सवाल कंप्लीट उसने अटेम्प्ट कर लिया, पांच पार्ट करने थे, तो उसके पास कंप्लीट लाइन लगाई है। ये बच्चे आप लोग देख सकते हैं कि इससे ये पता लग जाएगा कि आपका सवाल जो है वो कंप्लीटली अटेम्प्ट हो गया है। ये जो लाइन वाला काम है ये आप इसी तरह इंग्लिश के पेपर में भी या साइंसेस के पेपर में भी कर सकते हैं, physics में, केमिस्ट्री में, बायो में, आ, बाकी सब्जेक्ट्स में। ठीक हो गया।
अब जब वो नेक्स्ट सवाल पर आया, सवाल नंबर छः पर आया है, ठीक है, नज़म का नाम, शायर का नाम उसने प्रॉपरली क्लियरली, आप इसको अंडरलाइन भी कर सकते हैं, मेंशन कर दिया। मरकज़ी ख्याल वो कर रहा है तो दरमियान में उसने लिखा और मेन हेडिंग दे दी। उसके बाद वो यहाँ से शुरू कर रहा है, ठीक है। ये भी आप देखेंगे ये यहाँ पे काफ़ी अलाइनमेंट सही होनी चाहिए, बहुत से बच्चे यूँ लाइन आगे पीछे करके लिख रहे होते हैं। अच्छा, जब उसने पहला पैराग्राफ एंड कर लिया तो उसके बाद से वो नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट कर रहा है, उसके बाद एक लाइन नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन से, और यहाँ पर एंड कर रहा है। अब ये मरकज़ी ख्याल का जो सवाल नंबर छः था, ये जब एंड हो गया तो उसने कंप्लीट लाइन लगा दी। और याद रहे कि उसने स्टार्टिंग से ही ये जो साइड में है मार्कर से लाइन लगाई हुई है यहाँ पे, तो एक मार्कर आप एक्स्ट्रा रखें मार्कर से लाइन लगाने के लिए, क्योंकि उसकी टिप जो है वो थोड़ी ख़राब हो जाएगी लाइन लगाते लगाते, ये पेजेस के साइड्स में। अब वो सवाल नंबर सात स्टार्ट कर रहा है, उसकी मेन थीम लिखी, दरख्वास्त बराए फीस माफ़ी, ठीक है। आ, पहले स्टार्टिंग ली उसने, मॉडल हाई स्कूल अलिफ बे जीम, ठीक है, नाम लिखने की जरूरत नहीं है। अच्छा, बाय फीस माफ़ी की अंडरलाइन कर दी, जनाब अली, इसको अंडरलाइन कर दें आप लोग। उसके नीचे से वो स्टार्ट कर रहा है, एक पैराग्राफ एंड हुआ, उसके बाद वो नेक्स्ट पैराग्राफ, ये नहीं कि यहाँ से पेन लिखना स्टार्ट किया और पेन यहाँ पर आकर उठाया, नहीं, उसने पहले क्या पैराग्राफ बनाया यहाँ पे, फिर अगला पैराग्राफ बनाया यहाँ पे, फिर उसके बाद एक दो तीन लाइन छोटी सी यहाँ पर ऐड कर रहा है वो, फिर दरमियान में ये एंडिंग और दरख्वास्त गुजार आपका शागिर्द अलिफ बेजीब, और कंप्लीट लाइन, कंप्लीट लाइन वो कब लगा रहा है, जब सवाल मुकम्मल तौर पर एंड हो रहा है, ठीक हो गया। और जब सवाल के पार्ट एंड हो रहे हैं तो वो स्मॉल लाइन जो हमने देखा था वो लगा रहा है, ठीक हो गया। इसी तरह सवाल नंबर आठ कहानी है, कहानी का नाम लिखा कौवे का इंतकाम, उसके बाद वो स्टार्ट कर रहा है कहानी लिखना और कहानी यहाँ तक जा रहा है। इखलाकी सबक या नतीजा जिसे हम कहते हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे, वो लिखा। देन आपने कंप्लीट लाइन लगा दी कि आपका एक कंप्लीट सवाल एंड हो गया। इससे क्या हो रहा है कि जो चेक करने वाला एग्जामिनर है उसको इस बच्चे के पेपर में घुसना नहीं पड़ रहा, उसको इस पेपर में तंगी नहीं हो रही, प्रॉब्लम नहीं हो रही कि मैं क्या क्या चीज़ें देखूं, वो उसको सब चीज़ें हुई हुआ मिल रही हैं, बस उसको चेक करना, टिक मार्क करना है। सवाल नंबर चार, अंडरलाइन, सवालात के मुस्तनद जवाबात। हालांकि इससे आप बच्चे कहेंगे सर हमने ये लिख दिया था तो ये क्यों लिखने की जरूरत है। प्रॉपरली वो मेंशन कर रहा है कि मैं किस थीम पे काम कर रहा हूँ। यहाँ पे वो क्वेश्चन आंसर पे काम कर रहा है, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर पे। अब सवाल का पार्ट मेंशन किया, ठीक है। अगर आपसे ये चीज़ें नहीं बनती, जैसे मुझसे नहीं बनती थी तो मैं नहीं बनाता था, लेकिन आप ये इस तरह की चीज़ लिख दें, जवाब लिखें, और जो मेन वर्ड है, जैसे हज़रत अबू, हज़रत अबू बकर सिद्दीक हो गया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गया, तो जो भी मेन अल्फाज है आप उनको मार्कर से लिख दें।
ठीक हो गया। देन पार्ट वन एंड हो गया तो उसने वो लाइन लगा दी। उसके बाद पार्ट टू जवाब लिखा, जहाँ से तारीफ एंड हो रही है उसने मार्कर से मेंशन कर दिया, फिर पार्ट लाइन लगा दी, फिर एंड सो ऑन। ठीक है, यूँ ये आपको पैटर्न समझ आ गया होगा। जब वो पार्ट को अटेम्प्ट कर रहा है तो स्मॉल लाइन लगा रहा है, जब वो कंप्लीट क्वेश्चन को एंड कर रहा है तो ये बड़ी फुल लाइन लगा रहा है और साइडों में ये पेजेस के लाइन लगी हुई है। ठीक है, और जवाब में कोई अहम बात आ रही है तो वो मार्कर से लिख रहा है। सवाल नंबर पाँच आ गया, सबक का नाम, ठीक है, मुसन्निफ का नाम। अब ये खुलासा, खुलासा यहाँ से वो स्टार्ट कर रहा है, पहले दो तीन लाइन इसने लिखी, फिर उसके बाद पैराग्राफ आ रहा है यहाँ पे, फिर पैराग्राफ आ रहा है, ठीक है, फिर पैराग्राफ आ रहा है। ये नहीं कि एक बार पेन रखा तो लिखता रहे, लिखते रहे। एंड हो गया तो ये कंप्लीट लाइन एंड हो गई। सवाल नंबर तीन, इक्तबास, इक्तसाबात की, इक्तबासात की तशरीह आ जाएगी इसमें। उसके बाद पार्ट वन, हवाला मतन, प्रॉपरली उसने हेडिंग दी यहाँ पे, सबक का नाम, मुसन्निफ का नाम, खत कशीदा अल्फाज के मायने, प्रॉपर हेडिंग दी कि वो मायने लिख रहा है। हम क्या करते हैं, सिर्फ अल्फाज मायने लिख दिया, गलत वो भी नहीं है, लेकिन ये आप प्रॉपरली मेंशन कर रहे हैं कि मैं क्या काम कर रहा हूँ। अब वो अल्फाज है और उनके जो है वो मायने है। सियाको सबाक की हेडिंग, तशरीह, हर चीज़ प्रॉपरली क्लियरली मेंशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही एग्जामिनर को चेक करने में। हवाला मतन दोबारा पार्ट टू का मायने आ गए, सियाको सबाक और तशरीह आ गई। सवाल नंबर दो, अशार की तशरीह आ जाएगी, हिस्सा नज़म। नज़म में पहले पहला पार्ट है वो ये अलिफ पार्ट कर रहा होगा, ठीक है। अब ये हब में से इसने जो है वो शेर लिखा है, पहले उसका शायर का नाम लिखा, ठीक है, मफहूम लिखना शुरू किया, उसके बाद तशरीह कर रहा है। अब मफहूम बहुत सारे बच्चे नहीं लिखते, मफहूम लिखने से काफ़ी बेहतर इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। तशरीह देन उसने स्टार्ट की। अब एक शेर की तशरीह वो यहाँ तक लेकर आ रहा है, ठीक है। यह ये लेवल 9th class का है तो आपने उसके मुताबिक करना है। आप nd year में है तो इतनी कम नहीं लिखेंगे, ज़्यादा लिखेंगे। फिर लाइन लगा दी, देन नेक्स्ट पार्ट इसका शायर का नाम और मुसन्निफ़ का नाम, शायर का नाम हो गया और नात या हमद का नाम, तशरीह कर दी। पार्ट में जब वो डील करता है तो ये small lines and so on, ये चलता जाएगा पेपर। फिर हिस्सा गज़ल आ जाएगा, ठीक है, शायर का नाम मेंशन किया और ये चलता जाएगा, ठीक है। ये प्रैक्टिस शीट के तौर पे इस्तेमाल होगा। तो आप बच्चों ने इस तरह urdu का या कोई भी इस तरह का जो जनरल सब्जेक्ट से पेपर है या साइंसेज भी है तो उनमें अटैम्प्ट करते वक्त paper attempt skill पे बहुत ध्यान रखना है।